Hello students, welcome to our channel SKI। तो इस सीरीज़ में स्वागत है आपका, जहां पे हम hcs प्रीलिम्स 2024 के लिए आपकी polity जो है वो कवर कर रहे हैं। अभी तक के लेक्चर्स में हम द कंपनी रूल जो है उसको पढ़ चुके हैं। उससे आगे की बात अब हम इस लेक्चर से शुरू करते हैं, that is the crown rule. मैंने आपको पहले भी लेक्चर्स के अंदर बताया हुआ है। पहले हमने पढ़ा द कंपनी रूल 1773 से लेके रेगुलेटिंग एक्ट से लेके हमने 1858 से पहले तक की जितनी भी कहानी है वो हमने पढ़ी थी द कंपनी रूल के अंदर। ठीक है, आज हम शुरू कर रहे हैं जो वो है हमारा द क्राउन रूल। जैसे हमने द कंपनी रूल को दो पार्ट के अंदर पढ़ा, पार्ट वन पार्ट टू, वैसे ही हम यहाँ पे द क्राउन रूल को भी दो पार्ट के अंदर पढ़ने वाले हैं। पार्ट वन ये वीडियो है जिसके अंदर हम आज डील करेंगे यहाँ से लेके आपके यहाँ तक के एक्ट्स। ये है हमारा द क्राउन रूल का पार्ट वन और ये होगा हमारा पार्ट टू, जो इससे नेक्स्ट वीडियो जो है उसके अंदर आपको कवर कराया जाएगा। देखिए, ये सारी इन्फॉर्मेशन हमारे exam पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट क्वेश्चंस जो होते हैं इन टॉपिक से आ जाते हैं। आपको भी polity के अंदर पता होगा कि कुछ चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है प्रीलिम्स स्पेसिफिक। प्रीलिम्स के लिए बहुत चीज़ें इंपॉर्टेंट कौन सी हैं? एक तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट है, फंडामेंटल राइट्स हैं, डीपीएसपी हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज़ है, आपके पार्लियामेंट हो गई, सेंट्रल आपके एग्जीक्यूटिव हो गई, president, prime minister, council of minister, ऐसे ही स्टेट एग्जीक्यूटिव हो गई, जुडिशरी हो गई, आपके यूनियन एंड आपके supreme court and high court दोनों हो गए। देन उसके बाद में बहुत सारी constitutional and non constitutional bodies. तो ये वाले जो पॉइंट्स हैं या ये वाले जो टॉपिक्स हैं आप इनको इग्नोर बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि यहाँ से आप पीवाईक्यू उठा के देख लीजिए, बजाय अगर आपको लग रहा है कि यहाँ से क्वेश्चन बनेगा या नहीं बनेगा, आप पीवाईक्यू उठा के देख लीजिए, आपको इन एक एक एक्ट से आपको क्वेश्चंस जो हैं दिख जाएंगे। वहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन आपसे पूछी जाती है जो कि आसान है, सिर्फ आपको मेमोराइज करना है उनको। ठीक है, तो शुरू करते हैं हम हमारे पार्ट वन से। देखिए, जब मैं बात करती हूँ द क्राउन रूल, तो इससे पहले कंपनी रूल कर रही है, अब ऑफिशियली जो क्राउन है आपका इंग्लैंड का वो रूल करने के लिए आएगा। तो इसके लिए बहुत सारे एक्ट हैं, government of India act 1858, Indian council act of 1861, Indian council act of 1892। आज तक की क्लास में हम यहाँ तक डिस्कस करेंगे। फिर हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट 1909, 1919, 1935 एंड 1947 का इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट जो है, इसकी कहानी हम पार्ट टू के अंदर कवर करेंगे। तो शुरू करते हैं बिना देरी करते हुए हमारा government of India act of 1858। देखिए 1858 है, आप सभी को एक चीज याद आ रही होगी, 1857, the revolt of 1857, sepoy mutiny, the first war of Indian independence, बहुत सारे नामों से इसको जाना जाता है। जैसे ही अठारह की क्रांति हुई, रिवॉल्ट ऑफ 1857 हुआ, ब्रिटिश गवर्नमेंट को ये बात समझ में आ गई, ब्रिटिशर्स को, आपके इंग्लैंड में महारानी को ये बात समझ में आ गई कि अब जो है मेरे को कंट्रोल यहाँ पे कंप्लीट जो है करना पड़ेगा। तो उसी के लिए एक एक्ट लाया गया, that is government of India act 1858। देखिए इसके बैकग्राउंड में सबसे पहले जो बात हमने समझनी है, रिवॉल्ट हो रहा है 1857 का, पहली बार इंडियन इंडिपेंडेंस के लिए बात उठी है, तो फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस की बात भी इसको कही जाती है, सिपाही म्यूटिनी भी इसको कहा जाता है। तो ये सारे नाम के साथ जब ये चीज़ इतनी बड़ी हुई तो ये लोग डर गए ना, ऑब्वियसली ये आपकी क्वीन है वहाँ की, ये लोग डर गए कि भाई ऐसे तो ये इंडिपेंडेंस मांगेंगे, तो क्यों ना हम गुड गवर्नमेंट इनके यहाँ एस्टेब्लिश करें। इनके अकॉर्डिंग ये गुड गवर्नमेंट है, हमारे अकॉर्डिंग ये गुड गवर्नमेंट नहीं होगी। ध्यान से देखिएगा क्या करने की कोशिश की गई। सबसे पहले इन्होंने कहा हम एक एक्ट ला रहे हैं for the good government of India, और ये एक्ट कौन सा था? ये एक्ट था आपके 1858 का एक्ट, ठीक है। सबसे पहला नाम इन्होंने इस एक्ट को क्या दिया, ध्यान से देखिए, गवर्नमेंट के लिए, गुड गवर्नमेंट के लिए एक्ट लेकर आ रहे हैं। और देखिएगा जरा गुड गवर्नमेंट के लिए इन्होंने क्या किया। इंडिया में गुड गवर्नमेंट लेकर आएंगे हम, क्यों? क्योंकि आप लोग सेटिस्फाई नहीं हो, अभी जो लोग हैं आप लोग हमारे रूल से सेटिस्फाई नहीं हो, तभी तो इतनी बड़ा ये सब ड्रामा हो रहा है। समझ रहे हो आप, ये सारी चीज़ें जो आप कर रहे हो, इनको लग रहा है ये हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से हमको समझ आ रही है कि क्या करने की कोशिश करें क्या नहीं, ये हमारे लिए ड्रामा नहीं है, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। लेकिन इनको क्या लगेगा, आप ये सारी चीज़ें कर रहे हो, रुक जाओ, आप गवर्नमेंट से खुश नहीं हो, हम आपके लिए गुड गवर्नमेंट जो है वो इंट्रोड्यूस करते हैं। देखना ज़रा गुड गवर्नमेंट इन्होंने कैसे इंट्रोड्यूस की। सबसे पहले तो इन्होंने कहा ईस्ट इंडिया कंपनी को हम क्या करते हैं, अबॉलिश करते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी को कंप्लीटली अबॉलिश करते हैं और आज से जितने भी गवर्नमेंट के काम हैं, जितने भी टेरिटरी के काम हैं, जितने भी रेवेन्यू मैटर्स हैं, वो सब किसके कंट्रोल में आ जाएंगे, वो आ जाएंगे क्वीन के कंट्रोल में, ठीक है, क्वीन के कंट्रोल में आ जाएंगे। वहाँ की महारानी जो है सारी चीज़ें अपने हाथ में लेती है और ईस्ट इंडिया कंपनी जो है उसको ख़त्म किया जाता है। देन उसके बाद में अब जो ये पूरा इंडिया है आपका, मतलब पूरा इंडिया से मेरा मतलब है ब्रिटिश इंडिया, ठीक है, जहाँ जहाँ पे ब्रिटिश पोजीशन था, पूरा इंडिया जो है वो गवर्न होगा आपके British India in the name of her majesty. मतलब ये संभालेंगी, अब इनके नाम से जो है सारे काम जो है वो किए जाएंगे। आपको बताया जा रहा है गुड गवर्नमेंट, लेकिन ये असली में अपनी तरफ सारा कंट्रोल और रेगुलेशन करने की बात असली में हो रही है, ठीक है। तो सबसे पहले तो इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी अबॉलिश किया, बोला जितने भी गवर्नमेंट टेरिटरी एंड रेवेन्यू वाले मैटर्स हैं अब हम देखेंगे, इसको गवर्न करने का काम in the name of her majesty. इसके बाद एक और इनिशिएट इन्होंने किया, आपको याद होगा पहले गवर्नर फिर गवर्नर जनरल, अब ये जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया होगा इसका नाम इन्होंने रख दिया वायसराय ऑफ इंडिया।
अब जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया होगा उसको क्या बोला जाएगा? वायसराय ऑफ इंडिया। और ये जो है फर्स्ट बने आपके लॉर्ड कैनिंग। अगर फर्स्ट ये बने तो लास्ट गवर्नर जनरल कौन होंगे? यही होंगे, क्योंकि गवर्नर जनरल की पोस्ट को ही अब क्या कह दिया गया? Viceroy of India. तो आपके लास्ट गवर्नर जनरल अगर पूछा जाए या फर्स्ट आपके वायसराय ऑफ इंडिया पूछा जाए तो दैट इज लॉर्ड कैनिंग। ठीक है, इसके बाद देखिए और क्या करने की कोशिश की। पहली बात तो ये जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया था, ये वायसराय ऑफ इंडिया जो है ये कंप्लीट लॉयल होगा इनके लिए। ठीक है, हमारे लिए लॉयल्टी नहीं होगी इनकी, इनकी लॉयल्टी कंप्लीट होगी उनके लिए। डायरेक्ट रिप्रेजेंटेशन है ये आपके क्वीन का। क्लियर है, यहाँ से आप समझ सकते हैं। देन इसके बाद में एक और काम किया इन्होंने, एक पोस्ट बनाई या जिसको ऑफिस बोला इन्होंने कि एक ऑफिस बना रहे हैं, secretary of state for India. ठीक है, एक ऑफिस हम बना रहे हैं और वो किसका ऑफिस बना रहे हैं? Secretary of state for India. और secretary of state for India के लिए एक एडवाइजरी काउंसिल होगी, इसको एडवाइस देने के लिए एक एडवाइजरी काउंसिल होगी जिसका नाम देखिए क्या होगा, काउंसिल ऑफ इंडिया। और कितने मेंबर की होगी? 15 मेंबर की काउंसिल होगी, काउंसिल ऑफ इंडिया। और ये इसका काम क्या है काउंसिल ऑफ इंडिया को? एडवाइस करना secretary of state for India को। और ये secretary of state for India, इसके पास पूरे इंडिया के एडमिनिस्ट्रेशन का कंट्रोल होगा। ठीक है, पूरा रेगुलेशन कंट्रोल कौन करेगा? Secretary of state for India करेगा। और अब देखिए ट्विस्ट वाली बात, ये जो secretary of state for India है ये ब्रिटिश कैबिनेट का हिस्सा है। किसका हिस्सा है? ब्रिटिश कैबिनेट का हिस्सा है। तो क्या ये आप लोगों के लिए लॉयल होगा, हम लोगों के लिए लॉयल होगा या उनके लिए लॉयल होगा? ऑब्वियसली इसकी लॉयल्टी टुवर्ड्स इधर होगी। तो इसलिए इन्होंने पूरा का पूरा एक तरीके से हम कह सकते हैं कि रेगुलेशन या कंट्रोल जो है वो अपने हाथ में लेने की कोशिश कर दी। तो यहाँ से 1858 से ऑफिशियली हमारा क्राउन का जो रूल है वो स्टार्ट हो जाता है। एक बार मैं साइड में हो जाती हूँ, अगर आपने इमेज लेनी है तो आप ले सकते हैं इसका। चलिए तो अब शुरू करते हैं इससे आगे का। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 I guess आपको क्लियर है। देन उसके बाद हम देखते हैं Indian council act of 1861। देखिए एक बात समझिएगा, जब 1857 का रिवोल्ट हुआ उसके बाद में 1861, 1892, 1909 ये तीनों एक्ट ऐसे आएंगे जिसके अंदर ये हमको खुश करने की थोड़ी बहुत कोशिश कर रहे हैं कि आप लोगों का कॉपरेशन चाहिए हमको, आप लोगों का सहयोग चाहिए, हम भले इंग्लैंड से हैं, ब्रिटेन से हैं, लेकिन हमको इंडियन लोगों का कॉपरेशन या सपोर्ट चाहिए, इसलिए आप में से कुछ लोगों को ये अपने पास बुलाएंगे और नॉन ऑफिशियल मेंबर्स बना देंगे, कुछ और पोस्ट दे देंगे। तो आपको असली में ये खुश करने का काम कर रहे हैं, लेकिन ये आपके हाथ में पावर तो कभी भी नहीं देने वाले। ठीक है, देन उसके बाद सबसे पहले देखते हैं इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1861।
देखिए अब गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया जो है वो आपके क्या बन चुका है, वायसराय बन चुका है, ठीक है। और इस वायसराय की जो काउंसिल होगी उसको एक्सटेंड किया और इसको पावर दी गई कि कुछ इंडियंस को यहाँ पे as a non official member आप नॉमिनेट कर सकते हो, ठीक है। कुछ इंडियंस को, मैंने बोला ना 1857 के बाद ही आप लोगों को खुश करने की पूरी कोशिश करेंगे, तो इन्होंने कहा जो वायसराय की काउंसिल है उसके अंदर इंडियंस लोगों को नॉन ऑफिशियल मेंबर की तरह आप क्या कर सकते हो, इंट्रोड्यूस कर सकते हो। और इसी तरीके से जो लॉर्ड कैनिंग वायसराय थे 1862 के अंदर इन्होंने तीन इंडियंस को नॉमिनेट किया था। ये कभी-कभी पूछ लिया जाता है, इंपॉर्टेंट है हमारे लिए ये फैक्ट। और वो तीन इंडियंस कौन थे? Raja of Banaras, Maharaj of Patiala and sir Dinkar Rao. Raja of Banaras, Maharaj of Patiala and sir Dinkar Rao, ठीक है। तो ये आपके पावर किसके पास आ गई, वायसराय की काउंसिल के अंदर आ गई कि तीन, मतलब इन्होंने तो तीन किए, मतलब वो लोग कर क्या सकते हैं, वो नॉन ऑफिशियल मेंबर्स इंडियंस में से आपके चूज कर सकते हैं, नॉमिनेट कर सकते हैं। इसके बाद वायसराय को ऑर्डिनेंस की पावर भी दी गई। देखिए आज के रेफरेंस में अगर मैं बात करूँ तो ऑर्डिनेंस की पावर हमारे प्रेसिडेंट के पास भी होती है। जब भी पार्लियामेंट सेशन में नहीं होती तो आपके ऑर्डिनेंस पास किया जाता है, हमारे प्रेसिडेंट भी करते हैं, ऐसी ही पावर इनके पास है। ये जब भी इमरजेंसी की कंडीशन होगी ऑर्डिनेंस पास कर सकते हैं और उस ऑर्डिनेंस की लाइफ जो है वो कितने टाइम तक रहेगी, ऑर्डिनेंस की लाइफ की बात कर रहे हैं, वो सिक्स मंथ तक रहेगी, ठीक है। इसके बाद में लॉर्ड कैनिंग ने एक और सिस्टम शुरू किया, दैट इज 1859 के अंदर पोर्टफोलियो सिस्टम। पोर्टफोलियो सिस्टम जो है ये भी फैक्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन छप सकता है इससे भी। पोर्टफोलियो सिस्टम देखिए क्या होता है, कोई बहुत ज़्यादा ऐसे कॉम्प्लिकेटेड चीज़ नहीं है। एक डिपार्टमेंट ये हो गया, दूसरा डिपार्टमेंट ये हो गया, तीसरा डिपार्टमेंट, चौथा डिपार्टमेंट, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल वन टू थ्री फोर ये अलग-अलग डिपार्टमेंट है। इन सारे डिपार्टमेंट का हेड जो है एक तरीके से इनका रेगुलेशन करने के लिए ये अपनी काउंसिल से एक पर्सन को भेज देते हैं और फिर उनके जो भी डिसीजन होंगे, आपके ये लोग जो भी डिसीजन होंगे कलेक्टिवली अनाउंस करने का काम या कलेक्टिवली बताने का काम जो है वो इनका होगा। मतलब सिंपल लैंग्वेज में बोलें तो ये पर्सन जो इनकी काउंसिल से हैं इनके अंडर में ये सारे डिपार्टमेंट्स रहेंगे। तो किसने शुरू किया पोर्टफोलियो सिस्टम? लॉर्ड कैनिंग ने शुरू किया। कब शुरू किया? 1859 के अंदर शुरू किया। आगे बढ़ते हैं इससे। इसके बाद याद कीजिए आप जब हम रेगुलेटिंग एक्ट वगैरह पढ़ रहे थे कि कुछ जो आपके ये बॉम्बे और मद्रास, ठीक है, इनकी जो लेजिस्लेटिव पावर्स थी वो छीन ली गई थी, ठीक है। सेंट्रलाइज करने की कोशिश की गई थी कि इनसे लेजिस्लेटिव पावर छीन के हम किसको दे रहे हैं, हम बिल्कुल हेड को दे रहे हैं। ये बात आपको याद होगी, नहीं याद है तो आप प्रीवियस लेक्चर्स जो है उनको वापस से रिवाइज कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे दोबारा से डिसेंट्रलाइज करने की कोशिश की गई, इनसे जो पावर छीनी गई थी लेजिस्लेशन की वो लेजिस्लेटिव पावर इनको वापस से दे दी गई। हमने पहले ही बात की, ये आप लोगों को खुश करने का काम कर रहे हैं और कुछ नहीं।
असली पावर इंडियंस के हाथ में ये कभी नहीं देने वाले, लेकिन इनको लगा कि अगर 1857 जैसी चीज़ें होती रही तो तो हम यहाँ पे रूल नहीं कर पाएंगे, कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, इसलिए ये आप लोगों को खुश करने की कोशिश करते रहे, ठीक है। तो ये किया। उसके बाद में कुछ न्यू लेजिस्लेटिव काउंसिल्स बनाई थी इन्होंने, बंगाल के अंदर 1862 में, नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंसेस के अंदर एंड पंजाब के अंदर 1897 में। ये एक फैक्ट वाली बात है, आपको याद रखना पड़ेगा इसको, ठीक है। इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा हो जाती है, लेकिन आप जैसे ऐसे डायग्राम बना के याद करेंगे तो चीज़ें याद भी होती है। बस इतना सा है कि टाइम टू टाइम रिवाइज करना पड़ेगा। मैं ये नहीं कह सकती कि एक बार मैंने वीडियो देख लिया, देन उसके बाद नोट्स बना लिया, उसके बाद रिविजन ना करूं देन काम चल जाएगा, नहीं, रिवीजन तो मस्ट है, आपको बार बार चीज़ों को रिवाइज करना पड़ेगा। आप ऐसे शॉर्ट नोट्स बना लीजिए, exam से पहले आपको बहुत बेनिफिशियल लगेंगी ये चीज़ें। आप अगर इस तरीके से शॉर्ट नोट्स बनाते हैं और ऐसे डायग्राम वे में मतलब आप अपने नोट्स बनाते हैं, तो पहली बात तो आपका ब्रेन जो है वो पिक्टोरल फॉर्म के अंदर जो भी चीज़ होती है उसको जल्दी रिसीव करता है। समझ पा रहे हैं इस चीज़ को? तो आपको रिविजन आसान होगा। बढ़ते हैं हम हमारे 1861 से आगे की तरफ, ये हमारा हो गया। अब हम आते हैं Indian council act of 1892। देखिए ज़रा यहाँ पे क्या हुआ है, लेजिस्लेटिव काउंसिल्स जो हैं उनमें नॉन ऑफिशियल मेंबर्स का नंबर जो है वो क्या किया गया, इंक्रीज किया गया। नंबर इंक्रीज किया गया तो आपको लग रहा है इंडियंस को ज़्यादा बुला दिया गया, लेकिन फिर भी मेजॉरिटी जो है वो ऑफिशियल मेंबर्स की ही रही, ठीक है। नो डाउट इन्होंने नंबर इंक्रीज किया, लेकिन मेजॉरिटी किसकी रहेगी अभी भी, ऑफिशियल मेंबर्स की ही रही, ठीक है। इसके बाद में हम देखते हैं कहाँ कहाँ से लोगों को लाया गया। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है Bengal chamber of commerce and nominate किया प्रोविंसेस से, लेजिस्लेटिव काउंसिल से। इसी को आगे समझते हैं, लेकिन उससे पहले एक फैक्ट और याद रख लेते हैं कि लेजिस्लेटिव काउंसिल्स को पावर दी गई बजट के ऊपर डिस्कस करने की और एग्जीक्यूटिव के क्वेश्चंस को एड्रेस करने की, ठीक है। ये इनको पावर मिली। अभी तक तो ये बजट पे डिस्कशन भी नहीं कर सकते थे, लेकिन अब इनको पावर दी गई है आपके एड्रेस करने की एग्जीक्यूटिव के क्वेश्चंस को, और आपको क्या है बजट के ऊपर डिस्कस करने की पावर प्रोवाइड की गई। इसके बाद हम देखते हैं जो हमने यहाँ पे बात की कि लेजिस्लेटिव काउंसिल्स जो हैं उसके अंदर नॉन ऑफिशियल मेंबर्स ये सब बढ़ाए गए, तो इसी का स्ट्रक्चर देखते हैं। देखिए लेजिस्लेटिव काउंसिल एक तो सेंट्रल लेवल पे, ठीक है, और एक आपके प्रोविंशियल लेवल के ऊपर बात करें तो सेंट्रल लेवल पे जहाँ पे नॉन ऑफिशियल मेंबर्स जो हैं, सेंट्रल लेवल की लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो नॉन ऑफिशियल मेंबर्स हैं वो वायसराय आपके नॉमिनेट करेगा। किसकी रिकमेंडेशन पे, किसकी रिकमेंडेशन पे आएंगे ये लोग? Bengal chamber of commerce and provincial legislative council. Provincial legislative council ये वाली बॉडी हो गई, ठीक है। ये प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है, ये सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल है। तो यहाँ पे जो नॉन ऑफिशियल मेंबर्स आएंगे Bengal chamber of commerce and then यहाँ से जो लोग हैं उनके रिकमेंडेशन पे आएंगे।
इसके बाद जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है, यहाँ पे गवर्नर जो है देखो किससे रिकमेंडेशन लेगा, district board, municipalities, universities, trade association, zamindars and chambers. तो इनमें तो इंडियन लोग थे, ये सारी सिस्टम जो हमने लिखे हैं, universities, district board, universities, municipalities, trade association, zamindars and chambers, इनमें तो इंडियन लोग थे। तो इन्होंने आपको मतलब इंडियंस को नॉन ऑफिशियल मेंबर्स जो है वो बनाने की कोशिश की कि भाई आप आओ और आप यहाँ बैठो। इससे होगा क्या, समझ के देखिए, इससे इंडियंस खुश हो जाएंगे कि हाँ भाई ये तो देखो हमको अपनी काउंसिल के अंदर बिठा रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये तो। लेकिन असली में ये सिर्फ खुश करने वाली बात थी, आपको कोई बहुत ज़्यादा स्पेसिफिकली इन्होंने पावर नहीं दी, ठीक है। यहाँ पे कहीं भी इलेक्शन टर्म यूज़ नहीं किया, लेकिन हम कह सकते हैं कि चलो भाई ठीक है, कम से कम इन्होंने रिप्रेजेंटेशन तो दिया, कम से कम रिप्रेजेंटेशन तो दिया, यही बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अभी तक का सिनेरियो हम देखें जहां बिल्कुल भी हमारा कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं था, वहां पे इतना रिप्रेजेंटेशन मिलना भी हमारे लिए अच्छी बात है, ठीक है। तो ये जो तीनों एक्ट थे इनकी स्पेसिफिकेशन प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी वो सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम, हमने इसमें कवर कर ली है। आप यकीन मानिए, आप इसके शॉर्ट नोट्स बनाइए, आप ये पूरी पिक्टोरियल फॉर्म के अंदर बनाइए, देन उसके बाद आप पीवाईक्यू लगा के देखिए क्या इससे क्वेश्चन मेरा बन रहा है, क्या इतने लिमिटेड इन्फॉर्मेशन से मेरा क्वेश्चन बनेगा, एंड गारंटी है कि आपका क्वेश्चन जो है वो बनेगा। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है वो हम आपके लिए यहाँ पे लेकर आ रहे हैं ताकि आपका hcs प्रीलिम्स 2024 जो है वो किसी भी तरीके से हाथ से ना जाए। तो आई होप हम यहाँ तक क्लियर हो गए होंगे। मैं एक बार दोबारा से स्टार्टिंग से आपको स्लाइड दिखा देती हूँ। ये हम क्राउन रूल के पार्ट वन की बात कर रहे थे, जिसके अंदर सबसे पहले हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 देखा, देन इसके बाद में Indian council act of 1861 देखा, देन इसके बाद में हमने देखा Indian council act of 1892। इससे बाद वाली जो लेक्चर्स होंगे उनके अंदर 1909, 1919 एंड 1935 और फिर हमारे इंडिपेंडेंस 1947 तक की जो कहानी है वो हम कवर कर लेंगे। सो आई होप आप लोगों को ये लेक्चर्स जो है वो बेनिफिशियल लगे। Thank you so much, and for support you can like, share and subscribe to our channel. Thank you.